दोस्तों आज की वीडियो में बहुत ही शानदार combination में लेकर के आई हूँ। लाइव आपको घोल तैयार करके दिखाएंगे। इस combination से आप अपनी फसलों में फंगस जनित डिजीज भी कंट्रोल कर पाएंगे, उसके साथ साथ ही thrips वगैरह जैसे इंसेक्ट को कंट्रोल कर पाएंगे और मकड़ी को भी कंट्रोल कर पाएंगे। यानी कि अगर आपकी क्रॉप में फंगस जनित डिजीज है और मकड़ी वगैरह का भी अटैक है और जैसे thrips वगैरह का अटैक है एक साथ, तो ये combination आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। बिना स्किप किए कंप्लीट जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनीता सिंह, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Indian organic journey. दोस्तों वीडियो शुरू होने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इसी तरह की बहुत ही इंपॉर्टेंट यूजफुल जानकारी आपको समय समय पे मिलती रहे। तो दोस्तों सबसे पहले इस combination में लिया है roko fungicide, जिसमें टेक्निकल कंटेंट आता है thiophanate methyl सेवेंटी परसेंट इसमें आता है, जो कि ब्रॉड स्पेक्ट्रम सिस्टेमिक Fungicide होता है। इसके मोड ऑफ एक्शन की बात की जाए तो ये प्रिवेंटिव और क्यूरेटिव दोनों ही तरीके से फसलों में काम करता है। यानी कि जैसे बारिश का सीजन है या फिर मौसम चेंज हो रहा, आपको लग रहा है कि आपकी क्रॉप में फंगस जनित डिजीज का अटैक हो सकता है, तो पहले से ही आप इसका स्प्रे करेंगे तो किसी भी टाइप की फंगस का अटैक देखने को नहीं मिलेगा। और अगर अटैक है ऑलरेडी आपकी फसल में फंगस जनित डिजीज है, तो फिर ये फंगस को कंट्रोल करता है, डिजीज को कंट्रोल करता है और फसलों को स्वस्थ और हरा भरा बनाए रखता है। यानी कि इसमें फाइटोटॉनिक इफेक्ट भी है। इसके स्प्रे के बाद में फसलें ज़्यादा स्वस्थ और हरी भरी नजर आती हैं। डिजीज की बात की जाए तो एंथ्रेक्नोज, जो कि ग्रेप्स में ज़्यादा ये समस्या देखने को मिलती है, उसके साथ ही सर्कसपोरा लीफ स्पॉट को कंट्रोल करता है। सर्कसपोरा लीफ स्पॉट अनार में सबसे ज़्यादा समस्या देखने को मिलती है। पाउडरी मिल्ड्यू, फ्यूजेरियम विल्ट भी बहुत सारी फसलों में ये समस्या आती है, तो फ्यूजेरियम विल्ट को भी कंट्रोल करता है। Fruit rot, damping off, stem rot, leaf spot, apple scab, blast, sheath blight, इस तरीके से बहुत सारी फंगस जनित डिजीज को एक साथ में ये कंट्रोल करता है। दोस्तों विल्ट के लिए बहुत ही इफेक्टिव Fungicide है ये फ्यूजेरियम विल्ट के लिए। अगर किसी भी क्रॉप में ये समस्या है तो इस Fungicide को जरूर यूज करें। और इसकी परफेक्ट डोज की बात की जाए तो इसकी परफेक्ट डोज है आधा ग्राम पर लीटर के हिसाब से घोल तैयार करके स्प्रे करेंगे, यानी कि एक ग्राम प्रति दो लीटर पानी में घोल तैयार करके स्प्रे करेंगे। एक एकड़ के लिए सौ ग्राम दो सौ लीटर पानी में मिक्स करके स्प्रे करना होता है।
प्राइस की बात की जाए तो ढाई सौ ग्राम का पैकेट लगभग चार सौ रुपये के समथिंग अवेलेबल हो जाता है। प्राइस दोस्तों अप डाउन हो सकती है। इसके साथ में बहुत ही अच्छा insecticide है, वो है zuliet insecticide, जो कि माइटिसाइड और insecticide का काम करता है। सेम इसी का टेक्निकल कंटेंट आता है क्रिस्टल का एबासिन नाम से, तो वो भी आप यूज कर सकते हैं। और भी बहुत सारी कंपनियों में टेक्निकल कंटेंट यही आता है abamectin one point nine percent E C form में, तो अदर किसी कंपनी का भी आप ले सकते हैं, टेक्निकल कंटेंट सेम होना चाहिए। इसके मोड ऑफ एक्शन की बात की जाए तो कॉन्टेक्ट और स्टमक एक्शन आता है और उसके साथ साथ इसमें ट्रांसलेमिनार एक्शन भी आता है, यानी कि पत्तों के नीचे की साइड मकड़ी वगैरह अक्सर नीचे ही अटैक होता है पत्तों के नीचे, तो उनको बहुत अच्छे से कंट्रोल करता है। उसके साथ ही फसल में अगर पत्तों के बीच में या नीचे thrips वगैरह कहीं छुपे हुए होते हैं तो उनको भी ये बहुत अच्छे से कंट्रोल कर लेता है। ट्रांसलेमिनार एक्शन होने की वजह से बहुत ही इफेक्टिव insecticide ये होता है। इसकी प्राइस की बात की जाए तो सौ एम एल की बोतल पे एम आर पी है आठ सौ इकसठ रुपये। और आपको जब भी परचेज करें दोस्तों आप खुद comment करके बताएं आपने इसे कितने में परचेज किया। इसकी परफेक्ट डोज होती है आधा एम एल से एक एम एल पर लीटर के हिसाब से घोल तैयार करके फसलों में स्प्रे करना होता है। यानी कि दोस्तों अगर आप combination में यूज करते हैं, चाहे Fungicide insecticide और भी कोई अगर कुछ भी combination करते हैं तो डोज थोड़ी कम ही रखनी होती है, नहीं तो हैवी combination तैयार हो जाता है। इसलिए बेस्ट रहता है कि डोज थोड़ी आप कम ले लें। तो अगर combination में आप इसकी डोज ले रहे हैं तो आधा एम एल पर लीटर के हिसाब से घोल तैयार कर लें और केवल अगर एबामेक्टिन का स्प्रे करेंगे तो फिर आप एक एम एल पर लीटर के हिसाब से घोल तैयार करके स्प्रे करेंगे। और लास्ट में इस combination में सिलिकॉन चिप को ज़रूर लेना है। एक एम एल प्रति पाँच लीटर पानी के हिसाब से आपको सिलिकॉन चिप को ऐड करना है और स्प्रे करना है। तो इस तरीके से दोस्तों ये बहुत ही अच्छा combination तैयार होता है। thrips वगैरह को कंट्रोल किया जा सकता है, mites को कंट्रोल किया जा सकता है और उसके साथ साथ ही फंगस जनित डिजीज को भी कंट्रोल किया जा सकता है। इस तरीके से एक साथ combination में बहुत अच्छे रिजल्ट फसलों में मिलते हैं। और आपको किसका combination चाहिए comment करके आप ज़रूर बताएं। जानकारी अच्छी लगी है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा किसान दोस्तों तक शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।